हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागता है आपका आशिश मड़ो में हमारे सामने खड़े यह All New Updated Tata Tiago 2022 जैसे कि आप जानते है Tata Tiago का XT वेरिंट जो है Most Value for Money वेरिंट माना जाता है विकॉज उसमें मिल जाते हैं आपको जरुत के सारे फीचर्स लेकिन Tata अब लेका यह XT Rhythm Pack को जिसमें लगवा 35 अरुपे देखके आप बहुत सारे फीचर्स एड़ान करा सकते हैं तो उसी के बारे में आज हम Complete Detail में बात करने वाले हैं इसके Exterior से लेकर इंटेर तक Engine Features then Price के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके Color Options से जिसमें आपको Daytona Gray, Persian White, Arizona Blue, Flame Red, Midnight Plum यह 5 Color Options देखने को मिलते हैं और इसमें आपको Dual Tone Color का भी Option दिया जाता है Variants की बात की जाए तो Tata Tiago में अब आपको XE, XT, XT Rhythm Pack, XT Optional और Exit Plus यह Variants देखने को मिलेंगे इसका जो Exit Wind है वो Discontinue कर दिया गया है इसमें आपको Manual के साथ साथ Automatic का भी Transmission दिया जाता है Engine Aspects की बात कर लेते हैं तो यह आपको एक Engine Offer किया गया 1.2 Liter का Revitron Petrol Engine जो 85 BHP की पाउर और 113 Nm का टॉक जिल करता है और 23.84 km पर लिटर सक की आपको Miles देखने को मिल जाती है इसमें CNG का भी Option है अगर आप वो लेते हैं तो 73 BHP की पाउर और 95 Nm का टॉक मिलता है अब बात करेंगे अगर इसकी की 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 तो ऐसी कुछ आपर की आफर की जाती है Lock on Lock, Follow Me, Headlines के बटन और यहाँ पर Flip की आपको दी गई है और पीछे आप देखेंगे तो Tata की branding आपको जाती है Tata की तरफ से आप चाहाँ तो इसको extend भी करवा सकते हैं यहाँ पर आपको Tata की branding Tata logo दिया गया है ग्रिल के बात करें तो ऐसी कुछ आपको glossy black फिरिस के साथ पूरी grill offer की गई है ट्रायर डिजाइन में जब आप इसके top wind में जाएंगे तो आप आपको chrome treatment भी देखन कर देता है यह तो होगा grill का profile अब बात करते हैं headlamps की तो XT wind में आपको halogen headlamps दिया जाते हैं turn indicator के साथ में जब आप इसके top wind में जाएंगे तो वहाँ पे आपको projector headlamps offer किये जाते हैं जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे आपको XT wind में fog lens offer नहीं किये जा ground clearance की बात कर लिए तो 170 mm का ground clearance नहीं आप पर offer किया गया है अगर आप इसका CNG variant लेना चाहते हैं तो वह आपको XE, XM, XT और XZ plus variant में देखने को मिलती है यहाँ पर आपको towing hook को option दिया गया है और पूरा bonnet area देखेंगे काफी क्रीजेस आपको देखने को मिलती है यह तो कि front profile के बाद आप चलते साइड में और साइड profile में देखते है कि XT rhythm pack में क्या कुछ आपको offer किया जा रहा है तो जब आप यहाँ पर आएंगे तो 14 inch के hyper style wheels यहाँ पर देखें जो कि alloy wheels जैसे देखने में लगते हैं यहाँ आपको Tata की branding देखने को मिल जाती है जो suspension का travel है इतना कुछ यहाँ पर दिया गया है hyper style wheels, Tata की branding, tax section की बात की जाए तो 175, 65, R14 का पूरा tax section देखने को मिल जाती है तो XT rhythm pack में यहाँ पर आपको hyper style wheels मिलने है यह काफी अच्छी चीज है अब बात करें इसके ORBIMS की तो ऐसे कुछ आपको electrically adjustable and foldable ORBIMS आपको offer किया जाते है गाड़ी की dimensions की बात कर ली जाए तो 37, 65 mm इसकी length है, width की बात की जाए तो 16, 77 mm और height की बात की जाए तो 15, 35 mm आपको height देखने को मिल जाती है and side से भी देखें काफी बहतरीन से आपको looks यहाँ पर offer किये जाते है गाड़ी के wheelbase की बात की जाए तो 2400 mm का wheelbase यहाँ पर दिया जाता है and यह hyper style base इसके looks को और भी enhance कर दे रहे है यहाँ पर B-plur पूरा blackout रखा गया है matte blackfish में यहाँ आपको body color door handles जब आप इसके top window में जाएंगे तो आप आपको chrome treatment भी देखनी हो मिलता है इसके door handles पे अब चलते है rear में और rear से देखते हैं क्या कुछ changes किये गए है जब आप rear profile में आएंगे तो एक major change आपको देखनी हो मिलेगा वो मैं आगे आभी cover करता हूँ rear में आपको drum brakes, front में आपको disc brake देखने में यहाँ पर से start करें तो यहाँ पर आपको high mount stop lamp यहाँ पर आपको कोई defogger वगरा नहीं मिलता है XT brand में यहाँ आपको Tata की branding, नीचे आपको Tiago की badging दी गई है जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे bumper पर आपको दो reverse parking sensor दी गए matte black finish और body color पूरा bumper यहाँ पर दिया गया है and left side देखेंगे यहाँ पर मिलता आपको fuel filler cap, capacity की बात कर ली जाए तो 35 liter की आपको fuel tank capacity मिलती है, petrol and CNG का option है इसमें आप चलिए इसका boot open करते हैं आपको boot space दिखाते हैं तो आप अपनी key से या front cabin में दिये के lever से boot को access कर सकते हैं अगर space की बात की जाए तो इसमें आपको 242 liter का boot space offer किया जाता है अगर आप CNG brand लेते हैं तो आपको boot space ना के बरबर ही देखने हो मिलेगा थोड़ा सो loading lift है जिससे की luggage रखने में थोड़ी सी problem हो सकती है अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे देखेंगे आपको मिलता है spare wheel toolkit आपको देखने हो मिल जाती ही पूरी काफी major changes आपको देखने हो को मिल लेंगो उसमें भी उसको भी आगे cover करते हैं अब चलिए इसके boot को करते हैं बंद और चलते हैं rear seats पे और rear seating comfort leg room, head room, पूरा बैट के अच्छे से check करते हैं और interior में देखते हैं कि आपको changes किये गए XT rhythm pack में body color आपको door handle से यहाँ पे दिए गए अगर इसके door trim की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको dual tone color में door trims offer के जारे हैं white and black finish में यहाँ पे देखिएंगा आपको black finish में मिलते है door opener top bend में जाएंगी तो आपको chrome treatment देखने हो मिलता है नीचे आपको speaker की placement दी गई हाँ पे आपको bottom holder door pocket देखने को मिलती है rear cabin की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको पूरा seating arrangement दिया गया है दो headrest मिल जाते हैं जिनको आप adjust नहीं कर सकते हैं फिस्ट हैं पूरा leg room आप देख सकते हैं अच्छे का सा space आपको मिलता है fabric की seats आपको मिलती है जिसमें आपको dry design भी देखने को मिल जाती है अब चलिए अंदर बैटते हैं अंदर से बैटके पूरा space चेक करते हैं तो अंदर बैटने के बाद देखेंगे इतना कुछ leg room आपको मिलता है आगे की seat है में recording adjust है और मेरी height 5 foot 8 इंच है आपको ठीक ठाक मिल जाता है यहाँ पर देखें कि कोई rear AC vents नहीं मिलते हैं कुछ space यहाँ पर दी गई है पूरा interior dual tune color में अगर उपर की बात की जाए तो यहाँ पर मिलते हैं आपको foldable grab handles पीछे की बात करें तो यहाँ पर आपको दो headers दियेगा है जिनको आप adjust नहीं कर सकते हैं फिक्स रहे हैं पीछे की पार्ट्रे जिसमें की छोड़ा मोटा समान आप रख सकते हैं rear passenger screen आपको seatbelts दी गई है front dashboard के अब बात करें तो यहाँ पर major change आपको देखने को मिलेगा इसके XT rhythm pack में यहाँ पर आपको दिया जा रहा है 7 inch का touch infotainment system regular XT vent में आपको 2 din का audio system offer किया जा रहा है तो काफी बढ़े features यहाँ पर add-on कर दिये गए इस टेरी पर आपको सारे controls में जाते हैं तो rear की तरह आपको front में भी dual tone color में door tips offer किये जा रहा है यहाँ पर देखनें कि आपको black finish में door opener उसी की निचे आपको pounder के सारे controls यहाँ पर दिये गए निचे आपको speaker की placement यहाँ पर आपको bottomless door pocket देखने को मिलती है इसके जो ORBMs है इनको आप यहाँ से adjust कर सकते हैं fold कर सकते हैं सारे controls यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते है front cabin की बाद करें तो ऐसा कुछ आपको पूरा seating arrangement यहाँ पर दिया गया है आगे के जो दो headers हैं आप उनको adjust कर सकते हैं fabric की seats, front dashboard की बाद की जाए तो rear से बेहन आपको अभी दिखाया काफी बड़ी है features आपको मिल जाते है एक्टी रिदम pack में fabric बाउस्टी and एक्टी रिदम pack में आपको यहाँ पर देखेंगे height adjustable seats add की गई है rack line कर सकते हैं अपनी seats को, नीचे fill को फोलने का button और boot खुलने का lever दिया गया है यहाँ पर manual ABC battles, यहाँ से अब आपना bonnet open कर सकते हैं यहाँ पर देखेंगे AC के vents, यहाँ पर कुछ space आपको मिलती ही coin बगरा रखने के लिए अब चलिए अंदर बैटते हैं और अंदर से बैटके सारे features cover करते हैं front driver seat पर बैटने के बाद ऐसा नजर आता है इसका front dashboard चलिए गाड़ी को on करते हैं, दिखाते हैं आपको इसका instrument cluster तो यहाँ पर मिलती है आपको physical की जिसको on करती ही fully digital information cluster यहाँ पर दिया गया है, जो कि इसके XEVENT सा ही offer किया जाता है, यहाँ पर देखेंगे बीच में आपको MID मिल जाती है, जिसमें आपको speedometer भी दिया गया है, जो कि digital है, left सार आपको मिल जाता है rp meter, right सार आपको fuel gauge, temperature cluster के जहाँ पर दिया गया है, इसके दर मिलता है आपको lever, जिसके थुरू आप अपनी MID को control कर सकते है, trip A, trip B, mileage range, सारी information आप यहाँ से देख सकते हैं, इसका XEVENT काफी अच्छा लगता है, इसके थुरू आप अपनी कर सकते हैं, cluster के बाद आप बात करते हैं, इसके steering की, तो ऐसा कुछ आपको decat steering मिलता है, कोई leather finish यहाँ पर नहीं दी गई है, यहाँ पर देखेंगे, आपको multimedia के controls मिलते हैं, बीच में मिल जाते हैं आपको tata की branding, यहाँ आपको ऐसी कुछ प्याणो black finish दी गई है, and adjustment की बात कर लें, तो इस लिवर के थू, आप अपनी steering को tilt adjust कर सकते हैं, उपर नीचे, telescope का कोई option यहाँ पर नहीं दिया गया है, and steering के पीछे देखेंगे, आपको मिलते हैं, wiper के controls, अगर right side की बात की जाए, तो यहाँ पर मिलते हैं, इवेंट्स जो की chrome treatment के साथ offer किये जा रहे है, and यहाँ पर देखेंगे, आपको मिलता है, 7-inch का touch infotainment system, XT rhythm pack में, जिसमें आपको Android Auto, Apple Car पे सब को support करता है, 4 speakers का premium sound system में यहाँ पर दिया गया है, touch performance भी आप देख सकते हैं, काफी बढ़े हैं, इसका जो reverse parking camera है, उसकी quality में अभी आपको दिखाता हूँ, तो ऐसा कुछ आपको यहाँ पर reverse parking camera दिया जा रहा है, इसको और भी better किया जा सकता था, तो XT rhythm pack में आपको यह touch infotainment system offer किया जा रहा है, यह काफी अच्छे चीज़े, यहाँ पर manual AC के controls, नीचे की बात की जाए, तो आपको 12W का charging port दिया गया है, यहाँ पर USB का port, उसी की नीचे आपको अच्छी का सी space यहाँ पर दी गई है, अभी देख रहा हैं, आप 5-speed manual transmission को, इसमें automatic का भी option है, अगर आप CNG वेंड लेते हैं, तो वहाँ पर सिर्फ आपको manual का यह option देखने को मिलेगा, manual handbrake, यहाँ पर आपको 2 cup holder दिये गए, यहाँ पर कुछ space पीछे भी आपको space यहाँ पर दी गई है, glove box की बात कर ले, तो देखेंगे decent space मिल जाता है आपको, इसके glove box में उपर आपको tablet holder दिया गए, separate space देखने को मिल जाती है, पूरा dashboard interior जो की काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, अगर उपर की बात की जाए, तो उपर आप देखेंगे, इधर मिलता आपको vanity mirror, अगर driver side की बात की जाए, तो यहाँ पर आपको कोई vanity mirror आफर नहीं किया जाता है, यहाँ पर mic की placement दी गई है, यहाँ पर manual day night IRVM, visibility देखेंगे, काफी अच्छी मिल जाती है आपको tartity आगो में, इसके pillars में देखेंगे, यहाँ आपको twitters की placement दी गई है, यह तो हो गई पूरे interior की बात, आप चलिए गाड़ी को off करते हैं, बात करते हैं, इसके safety features और pricing की, तो इसमें आपको ABS with EBD, center locking, power door locks, child safety locks, seatbelt warning, engine immobilizer, crash sensor, anti-thirt device, speed alert, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door unlock, और इसमें आपको 2 airbags offer की जाते हैं, अब बात करते हैं, इसके main change इसकी pricing की, तो अभी देख रहा है, आप XT rhythm pack को 6,64,000 रुपे का एक showroom price है, on-road लखनों की बात पर, तो 7,35,000 रुपे का यह on-road लखनों पर जाता है, तो काफी अच्छे price range में, काफी अच्छे अच्छे features आपको यहाँ पर दिये जा रहे हैं, तो यह था Tata Tiago का XT rhythm pack, कैसा लगा आपको नीचे comments में जोब देगा, अगर आपको वीडियो पसंद आद वीडियो को like कर देगा, and special thanks to SRM Motors, station road 4 बाग लख रहा हूँ, जिन्होंने मुझे से cover करने का मौका दिया, तो deal any Tata cars, visit this room, अगर आपको वीडियो पसंद आद वीडियो को like कर देगा, and channel को subscribe कर देगा, क्योंकि आपके लिए car selected वीडियो मलाता रहता हूँ, तो मैं आसे इसमें दब ने वीडियो के साथ, तब तक लिए जहन वन्दे मात्रम,